कभी अगर तुम्हारे जीवन में अगर कभी तुमको ऐसा लगे कि रोग बड़ा बड़ारी हो चुका है और बहुत भारी रोग मुझे घेरता जा रहा है या डॉक्तर को दिखाने जा रहा है और तुम्हें ऐसा लग रहा है कि डॉक्तर कोई बड़ी बिमारी बताएगा तो उस समय पर शीतल आर्थी का प्रयोग करें एक कुश्प हाथ की हतेली में रख लीजिए एक कुश्प हाथ की हतेली में रख लीजिए और यहां तक सास्तर करता है अगर हो सकते हैं अच्च्प सकते हो तो आपकड़े का अगर पुश्प मिल जाये किमारे इहां क्या उसको मन दार अग्र आकड़े का फूल Sari शुलन हो चोटा सा होता है घुंग़ु कुर सा होता है उसको तोमारे यहां लिकार्वाबो की कि? आप कही पुष्प वोलते हैं, आपका पुष्प मिल जाए तो ज़्यादा अच्छी, अब उसमें चाहे सफेद हो, चाहे नीला हो, चाहे गुलाबी हो, जैसा भी हो, हाथ में रखने के बाद हाथ में एक लोटा जल, भगवान शंकर के शिवाले में जो आप प्रवेश्च कर के बले का कुष्प और एक लोटा जल आपके पास में हैं, शिवाले में पहुचकर, शीतल आर्थी का प्रयोग करो, ग्यारा वार भगवान शंकर के ग्यारा रुत्रों का समर्ण करकर, जब ग्यारा वार शंकर के शिवलीं के उपर से नीचे तक बुर्कलश को जब घुमाय जाता है, और गुमाने के बाद वो आख का जो कुष्प है, वो अशुक सुंदरी वाली जगा पर समर्पित करकर, भगवान शंकर को जो जल चड़ाया जाता है, जो जल समर्पित किया जाता है, डाक्टर भले कुन से के रहा हो कि तुम्हें बड़ी बिमारी के चांसे हैं, आप जातर एक बड़ चेत कराना, तो मैं वो बड़ी बिमारी मा निकलेगी ही नहीं, उस रोग सकते हैं, इसको शीतल आर्थी का प्रयोग किया गया है, ये शीतल आर्थी शीतल आर्थी नमस्तुद्यम, हरहर महादेव, जैमाकॉल, आप सभी का स्वाधत है आज के इस नए वीडियो में, मित्रो आप सब को पता है, मैं हमेशा गुरू जी बाटित परदीप जी मिश्रा द्वारा बताए अपने उपाए आप के लिए लिए कराता हूं, और उन उपाए को अच्छी तरफ चे आपको समझाने की गोशिश करता हूं, इसी करम में आज का ये उपाए ह देशे तो आपने इस उपाए को गुरू जी से सुन लिया है, इस उपाए को कैसे करना है, एक पुस्ट आख का पुस्ट और एक कलस पानी से, एक लोटे पानी से ये उपाए आपको करना है, कैसे करना है, ये आपको गुरू जी ने बता दिया, अभी मैं आपको बताने वा यह उपाय करते समय, आपको महादेव के ग्यारा रूदर का नाम जरूर लेना है, तबी यह उपाय सफल होगा, इसलिए मैं आपको आज उन ग्यारा रूदर के नाम बताने जारा हूँ सबसे पहला नाम है कपाली, दूसरा है पिंगल, तीसरा है भीम, तोथा है वीरुपाक्स, पांचवा है विलोहिप, छठा है सास्ता, सात्वा है अजपाद, आठ्वा है अहिविद्ध्य, नौवा है संभू, दस्वा है चंद, और ग्यार्वा है भव, इन ग्यारा रुद्ध्र का नाम लेकर आपको भगवान सीव को जल समर्पित करना है, तभी आपका यह उपाय सफल होगा, मित्रो, अगर वीडियो अच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट में महादेव का कोई भी प्यारा सा नाम जरूर लेखें, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते है किसी अगली वीडियो में, श्री शिवार, नमस्तु बेंद,